दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हम वीडियो को अपने YouTube channel पर अपलोड कर देते हैं, उस पर व्यूज भी आ जाते हैं। अब हमको लगता है कि यार इसमें कुछ हमने गलती कर दी है, हमें कोई पार्ट इसका रिमूव करना है, हमें कहीं म्यूजिक ऐड करना है, या मान लीजिए हम पर किसी ने प्राइवेसी कंप्लेंट किया है तो हमें किसी का फेस ब्लर करना है, या बहुत सारी चीजें आप अपलोड करने के बाद भी एडिट कर सकते हो। यूट्यूब आपको ये फैसिलिटी देता है। इस पर मैंने बहुत पहले एक वीडियो बनाया था और उस वीडियो को जब मैंने शूट किया था तो उस वक्त यूट्यूब एडिट करने की फैसिलिटी तो देता था, लेकिन फीचर कम थे। तो उस वीडियो के कमेंट सेक्शन में बहुत सारे लोगों ने लिखा है कि सर इसमें काफी सारे फीचर और आ गए, तो अभी एक नया ट्यूटोरियल बनाइए। तो आज की इस वीडियो में मैं कंप्लीट आपको ट्यूटोरियल के माध्यम से समझाऊंगा कि अगर आपने कोई YouTube video upload कर दिया, उसके बाद आपको किसी भी तरह की उसमें एडिटिंग करनी है तो आप कैसे कर सकते हैं। तो ट्यूटोरियल को कंप्लीट देखिएगा, मैं एक एक चीज को पूरी बारीकी से एक्सप्लेन करूंगा और ये भी बताऊंगा कौन सी एडिटिंग आपको कब किस टाइम जरूरत पड़ेगी। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं योगी योगेंद्र, आप देख रहे हैं technical Yogi, no drama no clickbait, only tech.
दोस्तों आप YouTube में जितने भी वीडियो अपलोड कर चुके हैं उनमें से आप किसी भी वीडियो को एडिट कर सकते हैं। जैसे कि ये मान लीजिए एक वीडियो है, इसको मुझे एडिट करना है तो मैं इस पर क्लिक करूंगा, इस पर क्लिक हो गया। अब यहाँ पे क्या है देखिए, ये तो आपको पता ही होगा कि यहाँ पे जो इसके टैक्स वगैरह है वो तो सब यहाँ से हम एडिट वगैरह कर ही सकते हैं। मेन बात आती है वीडियो को कैसे एडिट करें। तो यहाँ पे देखिए साइड में एक ऑप्शन आपको मिलता है यूट्यूब स्टूडियो में एडिटर का, तो एडिटर पे क्लिक कर दें। एडिटर पे क्लिक करने के बाद ये वाला फंक्शन आपके सामने आ जाएगा। अब यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे तीन चीज़ें एडिट करने का मौका मिलता है। पहला तो है कि आप इसमें Trim कर सकते हो, यानी कोई भी पार्ट इसमें से Trim कर सकते हो, मल्टीपल पार्ट भी कर सकते हो, वो भी मैं आपको बताऊंगा, और कितने भी पार्ट बना के आप उसको हटा सकते हो वीडियो के अंदर से। तो कई बार ऐसा होता है कि हमारी वीडियो में कुछ अनवांटेड पार्ट होता है, उसे हमें हटाना पड़ता है। जैसे मैंने एक कंपनी का स्पॉन्सरशिप किया था तो उन्होंने कोई बात मुझसे बुलवाई थी उस वक्त, बाद में उस कंपनी का कुछ मैटर हो गया था तो उन्होंने कहा था भाई ये वाली लाइन हमारी हटा दो अब वीडियो से। तो सिंपल सी बात थी, वो लाइन मैंने जहाँ पे बोली थी मैंने उसको Trim कर दिया, ठीक है। तो एक तो Trim का फंक्शन हो गया ये वाला। इसके बाद एक आता है म्यूजिक का, आप चाहें तो म्यूजिक ऐड कर सकते हैं, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसके अलावा यहाँ पे होता है एक ब्लर का, आप चाहें तो किसी पार्ट को ब्लर कर सकते हैं, फेस ब्लर कर सकते हैं, ट्रैकिंग वगैरह सब मैं आपको सिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपको एक चीज़ समझनी पड़ेगी और वो है ये, ये जो है ना, ये है कि आपकी जो टाइमलाइन है, ये वाली जो टाइमलाइन है जो एक्चुअल में एडिटर में होती है, इसको आप जूम इन जूम आउट कर सकते हैं। देखिए इसको इस तरीके से, ये देखिए जूम हो जाएगी, ये देखिए इसको आप जूम इन जूम आउट कर सकते हैं। तो ये तो ये चीज़ है, ठीक है। इसके बाद क्या करना है, मान लीजिए आपको शुरुआत का कोई पार्ट ही मान लो Trim करना है, तो आपको देखिए यहाँ पे मैं आपको बहुत ही अच्छे से समझाता हूँ। ये वाला जो हमारा कर्सर है यहाँ पर है, ठीक है। मुझे शुरुआत से लेके कुछ सेकंड तक Trim करना है, तो यहाँ पे सबसे पहले मैं Trim का बटन दबाऊंगा, ये यहाँ पे Trim का ऑप्शन है, इस पर मैं क्लिक कर दूंगा, ठीक है। हो गया क्लिक। अब मुझे यहाँ पे मान लीजिए इतने पार्ट तक ही मुझे रखना है, ठीक है, सपोज, ठीक है। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ तक मुझे आना पड़ेगा। यहाँ तक आने के बाद ये समझ लो मैं यहाँ पे प्रीव्यू करूंगा और मेरा यहाँ पे हो जाएगा।
मतलब मैं जैसे प्रीव्यू पे जाऊँगा, देखो प्रीव्यू पे मैं जाता हूँ, एक बार गया, अभी मैं प्ले कर लेता हूँ इसको, देखिए, ठीक है।
पर एक का नहीं दिया क्योंकि आप
अब देखिए मैं इसको शुरुआत में भी रखता हूँ तो शुरू से चलेगा नहीं वीडियो, डायरेक्ट यहाँ से चलेगा, ये देखिए आप, देखिए, ठीक है।
पर एक का नहीं दिया क्योंकि आप
अब यहाँ पे इस तरह Trim हो गया और अब मैं यहाँ पे अगर सेव कर दूंगा तो थोड़ा टाइम लगेगा सेव होने में, मतलब सेव करके छोड़ दो, थोड़ा टाइम लगता है, ये Trim हो जाएगा। बट अगर मान लीजिए मुझे Trim नहीं करना, मुझे कुछ कुछ मल्टीपल स्प्लिट करने पार्ट को, मतलब हटाने हैं कुछ पार्ट को, तो मैं क्या करूंगा, अभी मैं इसको अंडू कर देता हूं पहले, ठीक है। तो अब इसको अंडू कर देते हैं पूरी तरह से। अब हम क्या करते हैं, जैसे मान लीजिए यहाँ पे हमारा एक पार्ट है, आप चाहें तो यहाँ पे टाइम भी लिख सकते हैं पर्टिकुलर, अगर आपको टाइम लाइन पता है तो यहाँ पे टाइम लिख के भी Trim कर सकते हैं, अदरवाइज आप कर्सर को ऐसे ऐसे सरका के कर सकते हैं और इस टाइम लाइन को जूम इन जूम आउट करके भी देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए सिंपल, यहाँ पे मान लीजिए मेरा एक फंक्शन है, यहाँ से मुझे कुछ सेकंड का एक मल्टीपल पार्ट मुझे स्प्लिट करने कुछ कुछ सेकंड के, जैसे मैंने यहाँ पे Trim किया, ठीक है। अब Trim करने के बाद देखिए ये यहाँ पे है सिस्टम, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, स्प्लिट कर दूंगा, ठीक है। यहाँ पे स्प्लिट हुआ और मुझे यहाँ से यहाँ तक का पार्ट जो है एक तो वो मुझे करना है, ये मुझे करना है, यहाँ से हटा देना है इस पार्ट को, ये पार्ट अनवांटेड है। इसके बाद मैं क्या करूँगा, मुझे एक तो ये पार्ट हटाना है, उसके बाद मुझे यहाँ से एक पार्ट हटाना है, तो मैं यहाँ पे लाऊंगा कर्सर को वापस, देखिए नीचे जो स्प्लिट का ऑप्शन है ना उस पर फिर से क्लिक कर दूंगा, फिर से क्लिक हुआ और मैं यहाँ से यहाँ तक का पार्ट भी हटाना चाहता हूँ। मैं इस कर्सर को आगे लेके जाऊँगा थोड़ा सा और मैं फिर से स्प्लिट करूँगा और यहाँ से यहाँ तक के पार्ट को मेरे को हटाना है। फिर मेरे को एक और करना है, यहाँ से मान लो यहाँ तक के पार्ट को मुझे हटाना है। तो देखिए मल्टीपल मैंने चार पॉइंट बनाई, ये मुझे यहाँ से यहाँ से यहाँ तक हटाना है, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक, तो ये सारे मैं मल्टीपल भी कर सकता हूँ। अब मैं प्रीव्यू करूंगा तो आप देखिए, प्रीव्यू कर लीजिए, चाहे आप सुन लीजिए। देखिए मान लो मैं यहाँ पे कर्सर लेकर आया, अब मैंने वीडियो को प्ले किया, देखिए आप
करने की सलाह नहीं देते हैं ना, अगर कोई करेगा तो आप लोग कॉपीराइट दे सकते हैं। और क्रिएटिव कॉमन का मतलब ये है कि मान लीजिए मैंने कोई सर
अब देखा यहां से तुरंत जंप आ गया ना यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पे भी कुछ इस तरह का होगा, देखिए
करते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि आप अपनी वीडियो शेयर एक्सपोर्ट करते हैं।
ठीक है। तो इस तरह से आप चाहें तो मल्टीपल भी कर सकते हैं। अब करना क्या है आपको, बस कुछ नहीं करना, ये हमारा सीन हो गया यहाँ से यहाँ तक का, और आप इसको प्रीव्यू कर सकते हैं। ये देखिए प्रीव्यू हो गया, ठीक है। इसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ पे अगर आप सेव करेंगे, जैसे ही आप सेव के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे थोड़ा टाइम लेगा, लेकिन ये सारे पार्ट यहाँ से हट जाएंगे। तो इस तरह से आप एडिट कर सकते हैं, अपनी वीडियो को Trim कर सकते हैं, कोई भी पार्ट को हटा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आती है। तो अभी ये तो सब हमको करना नहीं है, तो इसको मैं अभी तो अंडू कर देता हूँ। अभी ये देखिए अंडू कर देता हूँ मैं सारी चीज़, आपको दूसरी चीज़ समझाता हूँ म्यूजिक वाली, क्लियर ऑल ही कर देता हूँ, ठीक है। अब बात करते हैं म्यूजिक की। तो ये वाला जो सेक्शन है ना, ये है हमारा म्यूजिक वाला। ये देखिए ये हमारा म्यूजिक है, ये रहा म्यूजिक। अब मान लीजिए मेरे को इसमें म्यूजिक ऐड करना है कोई, तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे देखिए ऐड ए ट्रैक, प्लस पे क्लिक करूंगा, प्लस पे क्लिक करूंगा और यहाँ पे देखिए हमारी जो आ, मतलब लाइब्रेरी होती है ना, यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी, ये यहाँ पे ओपन हो जाएगी। इस तरह से हम यहाँ पे म्यूजिक देख सकते हैं, ये ऑडियो लाइब्रेरी ओपन हो गई। तो यहाँ पे देखिए स्टार अगर हमने किया हुआ है किसी को तो यहाँ पे स्टार वाले म्यूजिक आ जाएंगे, और अगर फ्री वाले म्यूजिक ये रहे, ये फ्री वाले म्यूजिक है, बिल्कुल फ्री है, ठीक है। अब देखिए ध्यान से आप समझिए, मुझे एक म्यूजिक लगाना है यहाँ से लेके थोड़ा आगे तक। मान लो ये वाला म्यूजिक लगाना है तो मैं यहाँ पे चाहूँ तो सुन भी सकता हूँ म्यूजिक को, देखिए प्ले कर लेता हूँ, इस तरह से प्ले करके देख सकता हूँ। और मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया, ठीक है। तो मैं यहाँ पे ऐड कर दिया। मेरे को यहाँ से, यहाँ से आगे करना है, यहाँ से लेके और यहाँ तक ही म्यूजिक लगाना है, बस बस इतना ही लगाना है मुझे म्यूजिक, ठीक है। अगर मैं चाहूँ तो इसके जो लेवल है उसको कम ज़्यादा कर सकते हैं यहाँ से। इसके अलावा ये देखिए तीन बिंदी है, यहाँ पे अगर जाएँ तो लाइसेंस इन्फो देख सकते हैं, लाइसेंस इन्फो देख लीजिए आपकी। तो यहाँ पे साफ लिखा हुआ है कि फ्री है, इसमें एट्रीब्यूशन की कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है। इसके बाद चाहे तो हम इसको यहाँ से म्यूजिक को रिमूव भी कर सकते हैं कभी भी, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखते हैं म्यूजिक के बाद हमारा वीडियो कैसा लगता है। तो अब हमने देखा कि भाई हमारा इसका म्यूजिक की म्यूजिक आ रहा है, इसका नहीं आ रहा, तो कोई बात नहीं। हम यहाँ पे क्या करते हैं, आ, इसका देखिए वॉल्यूम कम करेंगे। देखिए ये है हमारी तीन बिंदी, इस पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे कीबोर्ड शॉर्टकट का ऑप्शन आता है। तो आप चाहें तो कीबोर्ड के शॉर्टकट भी यहाँ से आप देख सकते हैं। शॉर्टकट यूज़ करने के बाद आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं पूरे एडिटर का। तो यहाँ पे देखिए अब हम वॉल्यूम डिक्रीज की बात करते हैं तो आप देखिए पाँच परसेंट वॉल्यूम डिक्रीज होगा अगर हम ये वाला जो की है इसको डाउन वाली जो की है इसको प्रेस करेंगे। तो चलिए करते हैं और देखते हैं कि म्यूजिक कम होता है या नहीं होता है, ठीक है। चलिए तो म्यूजिक बहुत कम हो रहा है, बहुत ज़्यादा हो रहा है, आप ध्यान से देखेगा। यानी अगर मैं कीबोर्ड में से डाउन वाले एरो को बार बार प्रेस कर रहा हूं तो म्यूजिक डाउन हो रहा है और अपर वाले को कर रहा हूं तो म्यूजिक बढ़ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हम इस तरह से ऐड कर सकते हैं। और देखिए अब देखिए म्यूजिक की आवाज़ आ रही है लेकिन हमारी वीडियो की जो वॉइस है वो नहीं आ रही। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे मिक्स लेवल है ना, इसको देखिए डिक्रीज कर देंगे, यहाँ तक कर देते हैं, ठीक है। अब देखिए अब आवाज़ हमारी वीडियो की भी आएगी और म्यूजिक की भी आएगी और म्यूजिक को हम ऐड कर सकते हैं चाहे जितनी वॉल्यूम पे। तो आप देखिए चला के दिखाता हूँ।
देखिए थंबनेल जब आप बनाते हैं पिक्सल लैब में तो यूट्यूब थंबनेल का फॉर्मेट आपको ऑटोमेटिक वहां पे मिल जाता है, उसमें आप थंबनेल को क्रिएट करें और जब आप उसे एक्सपोर्ट करते हैं
तो देखिए आवाज़ भी आ रही है और म्यूजिक भी आ रही है। इस तरह से हम म्यूजिक के जो लेवल है उसको कम ज़्यादा कर सकते हैं एरो के बटन से, ठीक है। और इस तरह से आप म्यूजिक ऐड कर सकते हैं। आप एक से ज़्यादा म्यूजिक भी ऐड कर सकते हैं। मान लीजिए मुझे यहाँ से यहाँ तक तो ये वाला करना है, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ से यहाँ तक तो यही वाला करूँगा। ये देखिए मैंने यहाँ पे ये टाइमलाइन यहाँ पे बना दी है। इसके बाद मेरे को एक और करना है म्यूजिक ऐड ये वाला, तो मैं ये वाला एक और ऐड कर लूँगा। देखिए यहाँ से यहाँ तक आ गया, इसको मैं इससे आगे बढ़ा लूँगा। तो यहाँ पे चाहे जितने म्यूजिक आप ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप म्यूजिक ऐड कर सकते हैं अपनी वीडियो में। तो चलिए अभी मेरे को नहीं करना है तो मैं इसको भी रिमूव कर देता हूँ और इसको भी रिमूव कर देता हूँ और हम दूसरे फंक्शन को समझते हैं। अब दूसरा जो फंक्शन है ना, मतलब तीसरा फंक्शन, वो है ब्लर का। तो यहाँ पे देखिए ब्लर का ऑप्शन है। तो यहाँ पे दो तरह के ब्लर है, एक तो है फेस ब्लर, तो फेस ब्लर पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए हमारा ये फेस है। तो वीडियो के अंदर जितने भी फेस होंगे वो सारे यहाँ पे कस्टमाइज करके दिखा देंगे। जैसे मान लो मुझे इसको ब्लर करना है तो मैं क्या करूँगा, इस वाले को सेलेक्ट कर लूँगा, ठीक है, और इसको मैं अप्लाई करूंगा तो मेरा फेस जो है ब्लर हो जाएगा। तो कई बार क्या होता है कि मान लो किसी और का फेस हमारे वीडियो में आ जाता है और वो प्राइवेसी कंप्लेंट कर देता है, तो हमें उसका फेस ब्लर करना पड़ता है। यूट्यूब बोलता है कि आप फेस को ब्लर कर दो, तो हम इस तरीके से कर सकते हैं। इसके अलावा मैं अभी नहीं कर रहा हूँ, अप्लाई नहीं कर रहा। तो यहाँ पे ब्लर का एक और फंक्शन आपको मिलता है, कस्टम ब्लर। ये काफ़ी अच्छा फीचर है, इस पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए ये वाला, ये जो कस्टम है ये आ गया है। देखिए यहाँ पे ये रेक्टेंगल है, यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिलते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। एक मिल जाता है रेक्टेंगल वाला, जो अभी फिलहाल हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया हुआ है, आप देख सकते हैं। इसके बाद सर्कल वाला मिल जाता है आपको, फिक्स कर सकते हैं आप ब्लर को, और आप ट्रैक ऑब्जेक्ट कर सकते हैं। अब मतलब समझ लीजिए पूरा। देखिए मान लीजिए इस ब्लर को हमने यहाँ पे कर दिया, ठीक है, इसको थोड़ा बड़ा कर दिया मान लो, या हम इसको चलो एक सर्कल ले लेते हैं और चेहरे पे ब्लर कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम फिक्स ब्लर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे फिक्स रहेगा ब्लर। अगर हमारा चेहरा इधर उधर हिलता है, मान लो चेहरा यहाँ पे आता है, यहाँ पे आता है, तो ये ब्लर फिक्स ही रहेगा। चेहरा अगर बाहर आता है इस ब्लर के तो दिखाई देगा। देखिए आप हिल रहा है चेहरा। हम चाहेंगे कि चेहरे के साथ ये ब्लर भी हिलता रहे, यानी हम ट्रैक करें इस ऑब्जेक्ट को। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, हमारे पास एक फंक्शन है ट्रैक ऑब्जेक्ट, ठीक है, तो इस पर हम यहाँ क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे हमने क्लिक किया, अब देखिए ये ब्लर जो है ना ये भी हिलेगा चेहरे के साथ, ये देखिए हिल रहा है ना। यानी कुल मिला के हम किसी ऑब्जेक्ट को ट्रैक करके ब्लर कर सकते हैं। अगर वो हिलेगा ऑब्जेक्ट तो हमारा जो ब्लर का जो ब्लर का जो पोर्शन है वो भी हिलेगा, और हम चाहें तो यहाँ पे फिक्स भी कर सकते हैं। इसके बाद वही है, अगर हमें जहां भी ब्लर करना है इस सेव के बटन पे हमें क्लिक कर देना है। सेव के बटन पे जैसे हम क्लिक करेंगे इसके बाद हमको ये चीज़ पूछेगा। अब यहाँ पे देखिए, अगर यहाँ पे हमने सेव पे क्लिक कर दिया तो थोड़ा टाइम लगेगा और जो भी हमने यहाँ पे एडिट किया है वो एडिट हो जाएगा, लेकिन अभी मुझे नहीं करना है तो मैं यहाँ पे कैंसिल कर देता हूँ। तो इस तरह से आप जो है अपलोडेड वीडियो को इजीली एडिट कर सकते हैं, ब्लर कर सकते हैं, म्यूजिक ऐड कर सकते हैं, Trim कर सकते हैं, कोई भी पार्ट को हटा सकते हैं।
तो दोस्तों I think ये ट्यूटोरियल आपको काफ़ी पसंद आया होगा और कितने लोगों को इसकी जरूरत थी मुझे कमेंट में जरूर बताइए। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक करें। इसी तरह के वीडियोज मैं आपके लिए हमेशा बनाता रहता हूं। मैं मिलता हूं आपसे फिर किसी नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।